आपने कभी वो खेल खेला है जीरो और क्रॉस वाला? जी हाँ, वही खेल जिसमें अगर तीन जीरोस या तीन क्रॉसेस लाइन से आ जाएं तो आप बाजी जीत जाते हैं। देखिए, खेल मैं बचपन से खेलता आया हूं और ये खेल मैं केवल कागज पर ही नहीं बल्कि अपने चार्ट्स पर भी खेलता हूं। आपको सुनकर शायद यकीन ना हो, लेकिन इस खेल से जीरो और क्रॉस से लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं। तो देखिए, आज इस वीडियो में जीरो क्रॉस का यानी कि Point & Figure Charting का रहस्य इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, मेरी लगातार कोशिश है कि ट्रेडिंग के हर छुए अनछुए पहलू को आपके सामने रख दूं। जो भी पद्धति कारगर है, इफेक्टिव है, दमदार है, वो आपको पता होनी चाहिए और उसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है ये आपको आना चाहिए। और इसी सिलसिले में आज एक बड़ा जबरदस्त सिस्टम है जो कि मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। इस सिस्टम को कहा जाता है Point & Figure Charting. जी हां, Point & Figure Charting. अब देखिए, जब आप Point & Figure चार्ट्स को देखते हैं तो ये कैंडल स्टिक के चार्ट से, लाइन चार्ट से, बार चार्ट से बिल्कुल जुदा होते हैं। तो देखिए, Point & Figure चार्ट्स दिखते हैं बिल्कुल उसी जीरो क्रॉस के खेल की तरह जो कि बचपन में आपने, मैंने, सबने खेला है। और देखिए, जीरो क्रॉस इसमें लगातार बनते रहते हैं, लेकिन यहां पर जीरो क्रॉस के मायने अलग हैं। देखिए, इस चार्ट की विशेषता पहले समझ लीजिए। इस चार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि यहां पर टाइम को तरजीह नहीं दी जा रही है, समय से कोई लेना देना नहीं है। आमतौर पर किसी भी अन्य चार्ट पर दो एक्सिस होते हैं। वर्टिकल एक्सिस पर आमतौर पर प्राइस और एक्स एक्सिस पर यानी कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर टाइम होता है, लेकिन इस चार्ट में हॉरिजॉन्टल एक्सिस नहीं होता, टाइम से कोई लेना देना नहीं है, केवल प्राइस में आ रहे मूव्स को ही दर्शाया जाता है। देखिए, इस चार्ट में एक बॉक्स साइज तय किया जाता है। मिसाल के तौर पर मान लीजिए आपने पांच रुपए का बॉक्स साइज मुकर्रर किया। जैसे ही आपका शेयर पांच रुपए की तेजी दिखाता है, एक क्रॉस बन जाता है और फिर अगर वो फिर से पांच रुपए ऊपर चला जाए तो एक और क्रॉस बन जाता है और पांच रुपए जाने पर फिर एक और क्रॉस, और इस तरह से क्रॉस की लगातार एक कतार बन जाती है।
जब तक प्राइस ऊपर जाता रहता है, इसी तरह से क्रॉस बनता रहता है, प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन एक तय क्वांटिटी से नीचे जाने पर नीचे के जीरोस बनने लगते हैं। तो देखिए, जब तक प्राइस ऊपर की यात्रा कर रहा है क्रॉसेस बनते हैं। जैसे ही प्राइस मान लेते हैं कि एक तय कीमत से नीचे चला जाता है, अब देखिए कीमत कैसे तय होती है, आमतौर पर यह बॉक्स साइज का एक मल्टीपल होता है। तो अगर देखिए बॉक्स साइज है पांच रुपए की और मल्टीपल है थ्री टाइम्स का, तो पंद्रह रुपए जब शेयर गिर जाएगा तो जीरोस बनना शुरू हो जाएगा। और फिर जैसे ही Stock पांच रुपया नीचे जाएगा फिर से एक जीरो, और फिर पांच रुपए नीचे जाने पर फिर एक जीरो। तो इस तरह जीरोस और क्रॉसेस के कॉलम्स आपको चार्ट पर नजर आते हैं और इसीलिए ये चार्ट इतना विशेष, इतना अतरंगी दिखता है। देखिए ये जो चार्ट है ये बहुत जबरदस्त है, सुनने में बहुत ही सिंपल लॉजिक है और आपको लगेगा कि वही प्राइस का डेटा है, फिर इसमें खास क्या है। देखिए इस चार्ट के बहुत फायदे हैं। तो देखिए Point & Figure Charts का सबसे बड़ा फायदा है कि इसमें नॉइज नहीं होती है। देखिए आमतौर पर जब हम प्राइस डेटा को स्टडी कर रहे होते हैं, बहुत छोटे-छोटे मूव्स भी प्राइस चार्ट पर दिखते हैं और इस वजह से हम पशुपेश में पड़ जाते हैं कि ये ब्रेकआउट है या नहीं, ये प्राइस ऊपर जाएगा कि नहीं, ये हायर बॉटम्स हैं या लोअर पीक्स हैं, इस तरह के कई सारे कंफ्यूजन हो जाते हैं छोटे-छोटे प्राइस के मूवमेंट से। लेकिन Point & Figure Chart में आपके बॉक्स साइज से तीन गुना कम के मूव्स दिखाई ही नहीं पड़ते हैं और इस वजह से एकदम क्लीन साफ चार्ट आपको दिखाई पड़ता है और ये छोटे-मोटे मूव्स फिल्टर आउट हो जाते हैं। तो सबसे पहला फायदा Point & Figure Charting का है कि ये ज्यादा क्लियर, ज्यादा साफ होते हैं, नॉइज लेस होते हैं। दूसरा बड़ा फायदा Point & Figure Charting का यह है कि इसमें फॉल्स ब्रेकआउट नहीं आते हैं। मिसाल के तौर पर अगर मान लीजिए आपने Point & Figure Charting में किसी रेजिस्टेंस को टूटते हुए देखा तो संभावना इस बात की बहुत कम होती है कि ये प्राइस वापस से नीचे आकर आपका स्टॉप लॉस हिट कर दे, यानी कि फॉल्स ब्रेकआउट जिससे कि काफी ट्रेडर्स परेशान रहते हैं, ये Point & Figure Charts में मुकाबले में कम होता है। अच्छा देखिए, तीसरा फायदा Point & Figure Charts का यह है कि इसके अपने खुद के पैटर्न्स होते हैं। जो पैटर्न्स उस समय लाइन चार्ट या कैंडलस्टिक चार्ट पर नहीं बन रहे होते हैं, वो पैटर्न्स बनते हैं Point & Figure Charts पर। आ, कभी देखिए डबल टॉप बन जाता है, कभी डबल बॉटम बनता है और बहुत ही असरदार पैटर्न्स आपको समय-समय पर Point & Figure Charts पर बनते हुए दिखते हैं। तो यह है तीसरी वजह Point & Figure Charts को यूज करने की। तो देखिए, हालांकि Point & Figure Charts के बहुत और आयाम हैं और इसको आप बहुत पेचीदा ढंग से भी एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन एक नए ट्रेडर के लिए अगर आप सिंपली सपोर्ट रेजिस्टेंस खोजने के लिए भी Point & Figure Charts का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप देखेंगे कि लाइन चार्ट के मुकाबले आपको ज्यादा सुकून से, ज्यादा क्लैरिटी से लेवल्स पता लगेंगे।
और देखिए Point & Figure Chart का इस्तेमाल कोई हाल में शुरू नहीं हुआ, लगभग 70-80 सालों से Point & Figure Charts देखे जा रहे हैं। तो बहुत दमदार चार्ट्स होते हैं। आइए देखते हैं एग्जाम्पल के साथ कि किस तरह Point & Figure Chart का इस्तेमाल आप अपनी खुद की ट्रेडिंग में कर सकते हैं। आ, मुझे पूरा यकीन है कि इस तरह के कैंडलस्टिक चार्ट्स तो आपने अनेकों देखे होंगे और साथ ही इस तरह के लाइन चार्ट से भी आपका अच्छा परिचय होगा। बहुत सारे आपने लाइन चार्ट्स भी देखे होंगे, लेकिन चार्ट देखने का एक बहुत ही नायाब और बहुत ही शक्तिशाली तरीका है Point & Figure Charts, और इससे आपका परिचय आज मैं इस वीडियो में आप कराने जा रहा हूं। तो देखिए, जैसे मैंने अभी आपको कहा कि जीरो और क्रॉस के खेल जैसा दिखने वाला ये चार्ट होता है Point & Figure Chart. बहुत ही जबरदस्त चार्ट है ये। और देखिए, इसमें सबसे अच्छी बात है कि बहुत ही साफ सुथरा चार्ट होता है। इसमें टाइम का ध्यान नहीं रखा जाता है, केवल प्राइस को तरजीह दी जाती है कि प्राइस में कितना चेंज आ रहा है। और क्योंकि टाइम को तस्वीर से हटा दिया गया है, इसी वजह से चार्ट बहुत ही शांत और बहुत ही क्लीन दिखता है। देखिए, यहां पर इस चार्ट को बनाना बहुत ही आसान है। आ, ये Nifty का चार्ट है और मैंने यहाँ पर एक बॉक्स साइज निर्धारित की है 70 अंकों की। आपको ये बॉक्स साइज खुद से तय करनी होती है। आप चाहें तो परसेंटेजेस में कर सकते हैं, मिसाल के तौर पर 1% का बॉक्स बना सकते हैं, 2% का बॉक्स बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर, क्योंकि ये Nifty है, 70 अंकों का बॉक्स डिफाइन किया है। 70 अंक जैसे ही Nifty चढ़ेगी, जैसे ही देखिए 70 अंक मौजूदा भाव से Nifty चढ़ेगी तो आपको अगला हरा बॉक्स बनते हुए दिखेगा। हर 70 पॉइंट के प्राइस मूव के बाद हरा या लाल बॉक्स बनता दिखाई देगा। हरा बॉक्स यानी कि क्रॉसेस और, अ, रेड बॉक्सेस यानी कि इस तरह के जीरोस आपको बनते हुए दिखेंगे। अगर पिछले दाम के मुकाबले 70 अंकों की वृद्धि हो गई तो आपको एक क्रॉस के ऊपर दूसरा क्रॉस बनता हुआ नजर आएगा। जब तक प्राइस बढ़ता जाएगा क्रॉसेस बनते जाएंगे। मान लीजिए Nifty सीधा 200-300 पॉइंट बढ़ गई तो 70 पॉइंट के हिसाब से जितने भी क्रॉसेस बनते हैं उतने क्रॉस पिछले क्रॉस के ऊपर बन जाएंगे। तो देखिए, जब तक प्राइस ऊपर जा रहा है क्रॉसेस की लंबी कतार आपको चार्ट पर बनती हुई दिखती है। अब देखिए रिवर्सल, ये 70 इंटू थ्री है, यानी कि 70 अंकों के अनुपात में ही आपको, अ, रिवर्सल आता हुआ भी दिखेगा। जैसे ही पिछले भाव के मुकाबले 210 पॉइंट, 70 इंटू तीन, 210 पॉइंट की गिरावट आपको चार्ट पर आती हुई दिख गई, क्रॉस बनना बंद हो जाएगा और जीरोस बनना शुरू हो जाएगा और फिर हर 70 पॉइंट की गिरावट के बाद अगला जीरो बनता जाएगा। तो इस तरह से जीरो और क्रॉस बनते हुए आपको चार्ट पर नजर आएंगे। अब एक क्रॉस के बाद दूसरा क्रॉस बनने में हो सकता है कि 15 दिन लग जाएं, 20 दिन लग जाएं, एक महीना लग जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये चार्ट समय से नहीं जुड़े होते हैं, ये चार्ट प्राइस के मूवमेंट से जुड़े होते हैं और इसीलिए इनमें नॉइस कम होती है। ये चार्ट देखना आसान होता है और इसकी अपनी ताकत होती है। देखिए, मैं Point & Figure Chart का इस्तेमाल करता हूं सपोर्ट रेजिस्टेंसेस पहचानने के लिए और कुछ एक विशेष पैटर्न्स खोजने के लिए जो कि आपको लाइन चार्ट पर आसानी से नहीं दिखते हैं। मसलन देखिए, जो चार्ट अभी आप Nifty का देख रहे हैं, इसमें नीचे के लेवल्स पर यानी कि 7500 जब मार्च के फॉल में, जब 2020 के गिरावट में Nifty नीचे आया और उसके बाद एक बड़ी जबरदस्त तेजी बनी Nifty में, अगर उस समय आपने चार्ट्स देखे होते तो आपको Point & Figure Chart पर यह बड़ा शानदार इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बनता हुआ नजर आता। ये 8000 के इर्द गिर्द बना था। गौर से देखिएगा, left shoulder, head, right shoulder. देखिए, उसी समय अगर आप इस चार्ट को लाइन चार्ट पर देखते हैं तो आपको वो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर नहीं दिखाई देता है, यानी कि वो पैटर्न केवल Point & Figure Chart पर ही बना था। ना ही ये पैटर्न आपको कैंडलस्टिक्स पे दिखेगा और ना ही ये पैटर्न आपको लाइन चार्ट पर दिखता है। ये पैटर्न बना था Point & Figure Chart पर। देखिए, बड़ा जबरदस्त चार्ट होता है ये। अब देखिए, अगर रेजिस्टेंस आपको खोजनी हो चार्ट पर तो बड़ी आसानी से और बहुत साफ रेजिस्टेंसेस आपको Point & Figure Chart में दिखती है। मसलन देखिए, 12,500 की Nifty की रेजिस्टेंस थी, जैसे ही 12,400 के ऊपर Nifty निकला, ये लाइन टूटी, बिल्कुल साफ ब्रेकआउट चार्ट पर आता हुआ दिखा। उसी तरह से देखिए, अगर अभी की बात करें तो Nifty के लिए एक रेजिस्टेंस दिखाई पड़ती है और यहां पर हम तिरछी रेखा डाल सकते हैं। Point & Figure Charting में तिरछी रेखाएं भी डाल सकते हैं रेजिस्टेंस की। तो देखिए, ये रेजिस्टेंस की रेखा है और जब आप देखेंगे Nifty इन स्तरों को पार करेगा तो फिर आपको एक ब्रेकआउट आता हुआ दिखाई पड़ेगा। तो ये है Point & Figure Chart और ये है Nifty का चार्ट। अब देखिए, आइए इसी टेक्निक को किसी एक शेयर पर इस्तेमाल करके देखते हैं। तो मैंने चुना है देखिए इंफोसिस का चार्ट और इंफोसिस के चार्ट को आइए खोलते हैं और देखिए ये पॉइंट एंड फिगर है इंफोसिस का। यहाँ पर 5 पॉइंट्स का मैंने बॉक्स बनाया हुआ है और फाइव इंटू थ्री का Point & Figure Chart है। और सबसे पहले देखिए कितना स्मूथ चार्ट लग रहा है, एकदम साफ दिख रहा है कि इंफोसिस ऊपर जा रहा है, हायर बॉटम्स बन रहे हैं, पैटर्न्स भी चार्ट पर बन रहे हैं। अब देखिए इसमें जो मैं रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हुआ था उस समय अगर आपने इस तरह की एक रेजिस्टेंस की रेखा डाली होती तो इस रेजिस्टेंस के टूटने पर स्पष्ट खरीदारी के संकेत बने थे। ये तब था जब इंफोसिस का भाव साढ़े सात सौ रुपए था। वहां से आपने देखा कि लगभग डबल हो चुका है इंफोसिस, बड़ी तेजी बनी और बिल्कुल मौके पर आपको ब्रेकआउट मिला Point & Figure Chart से। अब आप देखिए इसमें किसी तरह की कोई आपाधापी नहीं है, किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है, जो कि आपको आमतौर पर लाइन चार्ट्स पर या कैंडलस्टिक चार्ट्स पर दिखता है, क्लैरिटी नहीं होती है। इस चार्ट पर बहुत साफ आपको ब्रेकआउट्स दिखते हैं। उसके अलावा पैटर्न्स भी बड़े साफ दिखते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए ये बना है बुलिश फ्लैग पैटर्न, अभी हमने देखा था inverted head and shoulder Nifty के चार्ट पर, और यह है बुलिश फ्लैग पैटर्न इंफोसिस के चार्ट पर। यहां आया था ब्रेकआउट। अगर आप पिछला मौका चूक गए तो फिर यहां पर देखिए, जब प्राइस ने ग्यारह सौ पचास रुपए के स्तरों को पार किया था, उस समय भी एक बड़ा अच्छा अवसर था इस शेयर को खरीदने का। तो देखिए ये जो पैटर्न्स हैं ये बड़े साफ दिखते हैं। अगर आप इसी समय के लिए, अ, इंफोसिस का चार्ट, अ, कैंडल स्टिक्स में देखेंगे या लाइन चार्ट पर देखेंगे तो आपको ये पैटर्न नहीं दिखेगा, यहां पर कोई पैटर्न नहीं बना हुआ है। लेकिन जब आप इसको Point & Figure Chart में देखते हैं तब आपको साफ पैटर्न नजर आते हैं। तो यह है ताकत Point & Figure Charts की, जिसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है साफ लेवल्स आइडेंटिफाई करने के लिए और पैटर्न्स खोजने के लिए। तो देखा आपने कि कितने विचित्र चार्ट होते हैं Point & Figure Charts और कैसे साफ levels Point & Figure Chart में पता लगते हैं। अब ये चार्ट्स खोजना कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत सारी फ्री वेबसाइट्स पर और सभी प्रोफेशनल Charting सॉफ्टवेयर में आपको Point & Figure Charts देखने का ऑप्शन जरूर मिलता है। तो देखिए मेरी आप सबसे एक विनती है कि आइंदा जब कभी सपोर्ट रेजिस्टेंस खोज रहे हो चार्ट पर, चार्ट को स्टडी कर रहे हो, तो एक बार पलटकर पॉइंट एंड फिगर की नजर से भी चार्ट को जरूर देखिएगा। कई बार आपको बड़े जबरदस्त ट्रेड्स इसी सिस्टम से मिलेंगे। तो देखिए जीरो क्रॉस खेल के साथ और जीरो क्रॉस चार्ट्स के साथ अपने अनुभव मेरे साथ बांटना मत भूलिएगा। कुछ सफलता हाथ लगे तो भी बांटिएगा, और मान लीजिए कोई स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो भी मेरा कंधा हमेशा हाजिर है। तो देखिए आज का वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा, और अगर आपको पसंद आएगा तो Point & Figure Charting को और तफसील से मैं आपके सामने रखूंगा। कई सारे इसके पहलू हैं। पार्ट टू इस वीडियो का मैं जरूर लाऊंगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो आप अपना ख्याल रखिएगा, और हाँ, जाने से पहले देखिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपना ख्याल रखिए, चार्ट्स देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।